आज हम लोग जो पिछले क्लास में डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन पढ़े थे उसी को कंटिन्यू करेंगे। जैसा कि स्लाइड में देख रहे हैं कि the oral cavity leads into a short pharynx which serves as a common passage for food and air. Oral cavity किसमें ओपन हो रहा है? फेरिंग्स में। उसी में कंटिन्यू है ओरल कैविटी फेरिंग्स में, और फेरिंग्स से जो है उसमें कॉमन पैसेज है। फेरिंग्स क्या है? तो एक कॉमन पैसेज है किसके लिए? वो इसोफेगस और ट्रैकिया का कॉमन पैसेज है, जहाँ पर कि ट्रैकिया भी खुलता है और इसोफेगस भी खुलता है। इसोफेगस एलिमेंट्री कैनाल का पार्ट है, जिससे कि फूड जो है वो स्टोमिक स्टोमिक में जाएगा इसोफेगस के द्वारा। और वहीं पर ट्रैकिया जो है, जिसको विंड पाइप कहते हैं, विंड पाइप कहाँ ओपन होगा? वो चला जाएगा रेस्पिरेटरी सिस्टम में। तो विंड पाइप का जो ग्लॉटिस है वहाँ पर एक कार्टिलेजिनस फ्लैप होता है, जिसको क्या कहते हैं? Epiglottis. Epiglottis prevents the entry of food into the glottis. Glottis में एक कार्टिलेजिनस फ्लैप प्रेजेंट है जिसको ईपीग्लॉटिस कहते हैं। ईपीग्लॉटिस के कारण ही क्या होता है कि फूड का एंट्री ट्रैकिया में नहीं होने देता है। नहीं तो क्या होगा, सांस की नली में अगर कोई भी एक फूड का टुकड़ा चला गया तो क्या होगा, सांस नहीं ले पाएंगे, नतीजा क्या होगा कि आदमी खत्म हो जाएगा। तो इस कारण वहाँ पर ग्लॉटिस के ऊपर एक एक कार्टिलेजिनस फ्लैप प्रेजेंट होता है। The oesophagus, oesophagus अब कैसा है उसका स्ट्रक्चर देखते हैं। तो the oesophagus is a thin long tube which extends posteriorly, passing through the neck, thorax and diaphragm and leads to a J-shaped bag-like structure called stomach. Esophagus का जो स्ट्रक्चर है वो कैसा है? थीन है, पतला है, लॉन्ग है, ट्यूब लाइक है, लंबा है, और जो कि पोस्टेरियरली कहाँ तक पासिंग होता है? नेक होते हुए, थोरेक्स होते हुए, डायफ्राम होते हुए कहाँ लीड कर जाता है, कहाँ चला जाता है? जे शेप्ड स्टोमिक है, एक स्ट्रक्चर है जिसमें जो हम लोग खाना खाते हैं वो माउथ में, जो माउथ के द्वारा जो खाना खाते हैं वो ओरल कैविटी के द्वारा होते हुए, फेरिंग्स होते हुए कहाँ चला जाएगा? ईसोफेगस होते हुए कहाँ जाएगा? स्टोमिक में। स्टोमिक मतलब आमाशय, जहाँ पर कि देखेंगे भोजन का, वहाँ पर बाद में हम लोग स्टोमिक का स्ट्रक्चर पढ़ेंगे कि स्टोमिक में फूड का क्या डाइजेशन होता है, क्या ब्रेकडाउन होता है और क्या नहीं होता है, वो डाइजेशन में पढ़ेंगे। अभी स्ट्रक्चर पढ़ रहे होंगे तो स्टोमिक का स्ट्रक्चर कैसा है? जे शेप्ड है, जो कौन उसमें ओपन हो रहा है? इसोफेगस। इसोफेगस क्या लेकर आ रहा है? फूड को लेकर आ रहा है। तो जब इसोफेगस और स्टोमिक जहाँ पर स्टमक के अंदर एंट्री ले रहा है वहाँ पर एक स्फिंक्टर होता है। हाँ, वहाँ पर एक क्या होता है, gastro oesophag gastro oesophageal muscular sphincter. Muscular sphincter होता है जो क्या रेगुलेट करता है, regulate the opening of oesophagus into the stomach. Stomach में वो क्या चीज़ का ये ओपनिंग है जो कि वहाँ पर इसोफेगस इसोफेगस को रेगुलेट कर रहा है। कहाँ, एंट्री ऑफ स्टोमिक में कोई भी जो फूड जा रहा है उसको रेगुलेट कौन कर रहा है, स्फिंक्टर जो वहाँ लगा हुआ है, मस्कुलर स्फिंक्टर है दोनों के बीच में, जिसका नाम है गैस्ट्रो इसोफेगियल, मतलब गैस्ट्रो इसोफेगियल वहाँ पर एक स्फिंक्टर है जो कि खाना तो आ गया इसोफेगस में, लेकिन बैक फ्लो नहीं होने देगा, उसको फूड को फिर स्टोमिक में नहीं जाने देगा। कहाँ पर आ गया, उसको बंद कर लेता है, तो उसको कहते हैं स्फिंक्टर। अब हम लोग देखते हैं कि स्टोमिक का स्ट्रक्चर कैसा होता है, जैसा इस डायग्राम में देख रहे हैं। यहाँ इसोफेगस ओपन हो रहा है, जे शेप्ड का है, और इसका स्ट्रक्चर जो है वो कहाँ पर, ये स्टोमिक जो है ऐसे हमारे पेट में एब्डोमिनल रीजन में कहाँ पर लोकेटेड होता है, तो लोकेशन देखते हैं। The stomach located in the upper left portion of abdominal cavity. पेट जो है, एब्डोमेन जो है उसके लेफ्ट साइड में, हाँ लेफ्ट पोर्शन में स्टोमिक जो है वो लोकेटेड होता है। इसका थ्री मेजर पार्ट्स है। फर्स्ट पार्ट जो है उसको कहते हैं कार्डियक पोर्शन। कार्डियक पोर्शन है <coughs> cardiac portion in which oesophagus open, जहाँ पर कि कार्डियक पोर्शन में इसोफेगस क्या हो रहा है, ओपन हो रहा है। उसके ऊपर में एक फंडक फंडिक रीजन है, हाँ फंडिक रीजन है, और नीचे जो है वो पाइलोरिक रीजन है, which opens into the first part of small intestine. Pyloric region जो है वो किसमें ओपन हो रहा है, स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन में ओपन हो रहा है। Small intestine is distinguishable into three region, a U shape duodenum, long coiled middle portion jejunum and highly coiled ileum. ये है स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट, जैसा हम लोग पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं। The opening of stomach into the duodenum is guarded by pyloric sphincter. जो स्टोमिक का जो ओपनिंग है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जा रहा है, तो वहाँ पर एक पाइलोरिक रीजन जो है वहीं पर एक स्फिंक्टर लगा हुआ है, जिसको हम लोग उस स्फिंक्टर को क्या कहते हैं, pyloric sphincter. Ileum opens into the large intestine. Ileum कहाँ ओपन हो जाएगा, अब लार्ज इंटेस्टाइन में ओपन होगा।
It consist of caecum, colon and rectum. जो लार्ज इंटेस्टाइन है, हम लोग स्मॉल इंटेस्टाइन में थ्री पार्ट्स देख लिए, डिओडिनम, जेजुनम एंड इलियम। अब लार्ज इंटेस्टाइन में कौन कौन पार्ट है, तो यहाँ पर भी है। फर्स्ट जो है वो सीकम, सीकम में ही ओपन होता है। कौन? स्मॉल इंटेस्टाइन का जो इलियम पोर्शन है वो कहाँ ओपन होगा? एक सैकलर के स्ट्रक्चर होता है सीकम, सीकम में ओपन होगा। और सीकम है उसके बाद कोलोन, कोलोन होता है। कोलोन का फिर हम लोग देखते हैं तीन पार्ट पहले पढ़ चुके हैं, तीन पार्ट है, ascending colon, transverse colon and descending colon. और कोलोन है और एक क्या है last rectum. A narrow finger like tubular projection the vermiform appendix. एक ट्यूबुलर प्रोजेक्शन होता है जिसको कहते हैं vermiform appendix, which is a vestigial organ arise from caecum. Caecum से ही एक जैसा डायग्राम में हम लोग अभी देखे थे कि सीकम के पास से ही एक वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स का ओपनिंग है, ये वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स है जो कि सीकम के पास है। हाँ, अब देखते हैं the caecum opens into colon. The colon is divided into three parts, ascending, transverse and descending part. The descending part opens into rectum, which open which open out through rectum जो है वो कहाँ से ओपन हो जाएगा? रेक्टम से। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि एलिमेंट्री कैनाल का हिस्टोलॉजी क्या है, कैसा स्ट्रक्चर है हिस्टोलॉजी का। एलिमेंट्री कैनाल पूरा जो देखेंगे वो इसोफेगस से रेक्टम तक का जो है उसका कैसा हिस्टोलॉजी है उसको नेक्स्ट वीडियो के द्वारा हम लोग पढ़ेंगे। अभी हम लोग पढ़े हैं कि उसका एलिमेंट्री कैनाल जो है माउथ टू स्ट्रक्चर जो है माउथ टू एनस किस तरह का स्ट्रक्चर है वो हम लोग इस डायग्राम के द्वारा भी देखे हैं कि माउथ टू यहाँ तक एनस तक जो स्ट्रक्चर है वो कैसा है। इसोफेगस देखिए, स्टोमक देखिए, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन और रेक्टम एनस में ओपन होता है। ये हो गया एलिमेंट्री कैनाल। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखते हैं एलिमेंट्री कैनाल का हिस्टोलॉजी। Thank you.